कृष्ण। Bhakti Rasamrit Sindhu अध्याय 21 श्री कृष्ण के गुण हम डिस्कस कर रहे हैं। और श्री कृष्ण के गुण का जो है आज हम पार्ट फाइव डिस्कस करेंगे इस अध्याय का। <clears throat> Shri Krishna का एक गुण है काल तथा परिस्थितियों के कुशल निर्णायक। तो ऐसे भगवान श्री कृष्ण जो है समय के अनुसार, जैसे बोलते हैं ना, देश, काल सब देखकर या स्थिति को देखकर वो सही निर्णय ले सकते हैं। और भगवान का जो निर्णय है वो परफेक्ट होता है। जैसे व्यक्ति क्या है, वो भी क्विक डिसीजन लेते हैं कई बार, लेकिन गलतियां होती है। लेकिन भगवान जब कोई भी डिसीजन लेते हैं तो परफेक्ट होता है। परिस्थितियों, देश तथा साज सामान के अनुसार लोगों से निपटने के अत्यंत कुशल थे। वे उद्धव से गोपियों के साथ अपने रास के विषय में बतलाते हुए विशेष काल, परिस्थिति तथा व्यक्ति के बारे में अपनी कुशल पटुता का परिचय देते हैं। आज जैसे शरद पूर्णिमा की रात इसके लिए सर्व उपयुक्त समय है। इसके लिए विश्व भर में सर्वोत्तम स्थान वृंदावन है और सबसे सुंदरी जो बालाएं हैं वो गोपिकाएं हैं। इसलिए हे मित्र उद्धव, मुझे इन परिस्थितियों का लाभ उठाकर अब रास नृत्य में संलग्न होना चाहिए। तो भगवान का जो रास नृत्य है ये कोई ऐसा जो लोग जिस डिस्को में जाके डांस <laughs> करते हैं और मेटीरियली जो है वो लोग या काम वासना के भावना से कोई व्यक्ति मेटीरियली पूरित होते हैं, ऐसा नहीं है। और भगवान और जो उनके भक्तगणों का जो रिलेशनशिप है, खासकर गोपिकाएं जो सर्वश्रेष्ठ भक्त है, ये बहुत ही दिव्य है, परम पवित्र है और ये आत्मा और परमात्मा यानी भगवान और भक्त का मधुर संबंध है। तो भगवान इसमें कुशल निर्णायक है कि किस समय भगवान को कौन सा लीला करना है और यहाँ तक कि किस व्यक्ति के साथ, जैसे बोलते हैं ना, जो जैसे भजन करते हैं, कृष्ण कहते हैं भगवत गीता में, मैं उसके साथ ऐसा ही व्यवहार भी करता हूँ। अर्थात भगवान को कोई अगर पुत्र रूप में चाहते हैं तो पुत्र रूप में उनके साथ व्यवहार करते हैं। कोई माधुर्य रस में गोपिकाओं की तरह चाहते हैं तो माधुर्य रस में, कोई साख्य भाव में अर्जुन की तरह चाहते हैं तो ऐसा ही व्यवहार भगवान करते हैं।
नेक्स्ट भगवान का गुण है शास्त्र चक्षु, शास्त्रों के प्रमाण के अनुसार देखने वाला। शास्त्र चक्षु मतलब हम जब निर्णय लेते हैं, कोई हमें डिसीजन लेना होता है और जब हम कोई प्रॉब्लम में आ जाते हैं तो उसका सोल्यूशन अगर हम शास्त्रों के अनुसार लेते हैं, यानी क्या धर्म है क्या अधर्म है, ये हमें कौन बताते हैं? शास्त्र बताते हैं। तो उसके अनुसार अगर हम डिसीजन लेते हैं तो उसको बोलते हैं शास्त्र चक्षु। या कोई भी परिस्थिति को अगर हम शास्त्रों के अनुसार देखते हैं, जैसे एग्जाम्पल है, ये बहुत कठिन है, लेकिन जो परमहंस है, जो उत्तम अधिकारी भक्त है, वो ऐसा देख सकते हैं। जैसे शरीर तो हमेशा बीमार होता रहता है, लेकिन शास्त्र चक्षु से जो देखते हैं वो देखते हैं कि मैं ये शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ। और ऐसा ज्ञान होना और ऐसा रियलाइजेशन होने में जमीन आसमान का अंतर है, क्योंकि ज्ञान होने से केवल नहीं होगा, तो विज्ञान होना होगा। ज्ञान मतलब एक नॉलेज, जैसे इंफॉर्मेशन आपको पता है कि हम आत्मा हैं, लेकिन विज्ञान मतलब जिसको आपने रियलाइज़ किया, जिसको आपने प्रैक्टिस किया है अपने लाइफ में। तो इसलिए उत्तम अधिकारियों के पास जब वो लेक्चर देते हैं, रियलाइज्ड नॉलेज होते हैं, तो इनसे सुनना बहुत जो है प्रभावशाली होता है। तो जो भी व्यक्ति शास्त्रों के नियमों के अनुसार कार्य करते हैं, हालांकि कृष्ण के ऊपर कोई नियम ना लागू नहीं होता, फिर भी वो शास्त्रों के अनुसार कार्य करते हैं। जब वो गृहस्थ के रूप में अपना वो निभा रहे थे तो उन्होंने अपने <clears throat> बच्चों की शादी कराना, गौ पूजा करना या यज्ञ आदि करना, या पत्नियों को जो है उनकी हर पत्नी पूर्णतया संतुष्ट थी कृष्ण से, और उनको ऐसा लगता था कि कृष्ण हमारे एकदम मुट्ठी में है, हैंडपैक्ड हस्बैंड है, जबकि ये सच नहीं था। कृष्ण उनके कभी भी जो बाह्य सौंदर्य है उससे आकृष्ट नहीं थे, उनकी भक्ति भावना से आकृष्ट थे। तो इस तरह से हम देखते हैं कि कृष्ण जब शिष्य रूप में थे सांदीपनि मुनि के आश्रम में, तो भी एक शिष्य का पूर्ण भूमिका निभाया, इतना अच्छा गुरु दक्षिणा जो भी मांगा वो ला के दिया। तो शास्त्र चक्षु का अर्थ है जो प्रामाणिक शास्त्रों की आंखों से देखता है चीज़ों को। वस्तुतः किसी भी ज्ञानी तथा अनुभवी व्यक्ति को इन्हीं ग्रंथों के माध्यम से हर वस्तु को देखना चाहिए। जैसे आ, हम अपने कोरी आंखों से सूर्यमंडल को देदीप्यमान वस्तु मात्र के रूप में देखते हैं, किंतु जब विज्ञान के किसी प्रामाणिक ग्रंथ या अन्य साहित्य के माध्यम से देखते हैं तो पता चलता है कि सूर्यमंडल पृथ्वी से कितना बड़ा और शक्तिशाली है। अगर एक व्यक्ति ऐसे ही देखेगा जिसको कोई विज्ञान का पता नहीं है, साइंस का पता नहीं है, तो बोलेगा कि सूर्य तो बस एक थाली के जितना है और छोटा है, और ऐसा लगेगा कि मतलब जैसे कि पास ही है, बहुत दूर नहीं है, अगर खाली आंखों से देखेंगे। लेकिन साइंस से पढ़ेंगे तो पता चलेगा बहुत दूर है, पृथ्वी से काफ़ी बड़ा है, ये सब भी पता चलेगा। तो उसी प्रकार से हम हर चीज़ को जब अपने आँखों से देखते हैं, हमारे ये वाले आँखों से, तो हर चीज़ उतना क्लियर नहीं दिखाई देता जितना शास्त्रों से क्लियर दिखाई देता। जैसे कि कोई पायलट है, पायलट जब फ्लाइट उड़ाता है तो ऐसा नहीं है कि वो अपने आँखों से जो देख रहा है उसके हिसाब से गाड़ी चल, <laughs> मतलब जैसे गाड़ी चलाने वाला होता है आँखों से देख के, तो ऐसे ऐसे फ्लाइट नहीं चलाते। जो इंस्ट्रक्शंस मिलता है उसके हिसाब से चलाते हैं। एग्जैक्टली जब हम अपने जीवन का भी ये गाड़ी चलाते हैं तो जो हमें आंखों से दिख रहा है वो हमेशा सत्य नहीं होता है, क्योंकि माया का संसार है। जैसे शरीर हम देखते हैं ना सबका, तो शरीर देखते हैं तो हम सोचते हैं ये इनका नाम ये है, इनका, तो हम शरीर के रूप में आइडेंटिफाई करते हैं। एक्चुअली वो कौन होते हैं? आत्मा होते हैं। और जब हम किसी को प्रणाम करते हैं ना, तो हम उसके शरीर को प्रणाम करते हैं कि अच्छा ये फलाना इनका नाम है, ये बड़े पोस्ट में है, ये है वो है, ऐसा। लेकिन एक्चुअली हमें किसे प्रणाम करना चाहिए? उस शरीर में बैठा हुआ जो परमात्मा है, जो आत्मा के अंदर बैठा हुआ है परमात्मा, तो हमें उनको प्रणाम करना चाहिए। और कई बार जो ये व्यक्ति इतना अहंकारी हो जाता है कि कोई दुनिया के लोग उनको प्रणाम भी करे तो देखते भी नहीं है, तो भी कोई बात नहीं, अगर आपने उनको प्रणाम किया तो उनके जब परमात्मा को प्रणाम करना चाहिए, और फिर परमात्मा उस प्रणाम को स्वीकार करते हैं और आपको इसका लाभ भी मिलता है। तो इसीलिए जो है शास्त्रों के हिसाब से हमें हर चीज़ को देखना चाहिए। प्रामाणिक ग्रंथों या शिक्षकों के माध्यम से वस्तुओं को देखना, असली देखना है। इस तरह यद्यपि कृष्ण भगवान है और भूत वर्तमान तथा भविष्य को देख सकते हैं, लेकिन लोगों को शिक्षा देने के लिए वो हमेशा शास्त्रों के हिसाब से ही जो है खुद भी कार्य किया है। जैसे भगवत गीता में कृष्ण सर्वोच्च अधिकारी के रूप में प्रवचन कर रहे थे, तो भी वे वेदांत सूत्र को प्रमाण के रूप में उल्लिखित और उद्धृत कर रहे हैं। भगवत गीता में भगवत गीता में भी जो कृष्ण है, जनक महाराज या ऐसे महाराज का मत पड़ा जो कृष्ण परायण है, ऐसे महाराज का उदाहरण देते हैं कि कैसे बनना है, या सिद्ध देवल मुनि आदि का उदाहरण देते हैं। जबकि इन सबसे भगवान कृष्ण ऊपर है, फिर भी वो एटिकेट इस पृथ्वी में जब भी आते हैं वो लोगों को सिखाते हैं कैसे आचरण करना है। <clears throat> तो श्रीमद् भागवतम में एक कथन है जिसमें एक व्यक्ति व्यंग्यपूर्वक कहता है कि कंस के शत्रु कृष्ण को शास्त्र चक्षु कहा जाता है, किंतु अपनी प्रामाणिकता स्थापित करने के लिए वे गोपियों को ही देखने में लगे हुए हैं, जिससे गोपियां मदांत हो चली है। तो आ, हम देखते हैं कि गोपियां जो है उनका जो प्रेम है भगवान के प्रति वो सर्वोच्च क्यों है? क्योंकि वो प्रतिदान में कृष्ण से कुछ भी आशा नहीं करती। कृष्ण की जो खुशी है वो उनके लिए सर्व सर्वश्रेष्ठ है। उसके बिना उनको कोई रिवॉर्ड, कोई पुरस्कार दे बिना वो भी नहीं चाहिए। कृष्ण की खुशी के लिए अगर कोई उनको बोले कि हमेशा नरक में रहना पड़ेगा, वो नरक में रहने के लिए तैयार होती है। तो वो इतनी श्रेष्ठ है। एक बार कृष्ण ने ऐसी लीला किया कि उनको बहुत सर दर्द हो रहा है, तो नारद मुनि को बोला, नारद मुनि आए हुए थे कि मेरा बहुत सर दर्द है। नारद मुनि ने कहा कि मैं कुछ वैद्य को बुलाता हूँ। हालांकि कृष्ण को कौन वैद्य, कृष्ण सबको ठीक करते हैं, कृष्ण परम वैद्य है। तो नारद मुनि को कहते नहीं, इसका इलाज मैं जानता हूँ, इसका इलाज है किसी भक्त का चरण धूलि, मेरे भक्त का चरण धूलि। तो नारद मुनि भी वहां थे, लेकिन नारद मुनि ऐसा हिम्मत नहीं किया कि मेरे चरण धूलि कृष्ण को दे दूं, क्योंकि वो इतने विनम्र है, वो अपने आप को भक्त भी नहीं मानते हैं। हालांकि भगवान को चरण धूलि देना बहुत बड़ी बात है, कोई भक्त रेडी नहीं होते। रानियों के पास गए, रानियां कृष्ण की भक्ति ने तभी तो रानी बनी है। तो फिर भी जो है किसी ने नहीं दिया कि अरे कृष्ण हमारे पति है, भगवान है, उनको हम चरण धूलि देंगे तो हम कौन से नरक में जाएंगे, हमें नहीं देना, हम नहीं दे सकते। तो नारद को किसी ने भी नहीं दिया। फिर कृष्ण के पास वो बड़े दुखी होके पहुंचे। तो कृष्ण ने कहा कहीं नहीं मिला क्या मेरा मेडिसिन? तो बोलते नहीं, आप भगवान हैं, आपको कौन चरण धूलि देंगे। तो बोलते ठीक है, आप गोपियों के पास गए थे वृंदावन में, तो नहीं गया, तो वहाँ जाओ, वहाँ मिल जाएगा आपको। तो नारद मुनि जाते हैं और गोपियाँ सुनते ही कि कृष्ण को सर दुख रहा है, तो तुरंत तुरंत जो है वो चरण धूलि दे देती है, बहुत सारा, और इतना सारा देती है कि दोबारा आना ना पड़े, मेडिसिन उनके पास ही रहे। तो नारद मुनि ने गोपियों से पूछा कि आपको डर नहीं है कि आपको नरक जाना पड़ेगा? तो गोपियाँ कहते हैं कि कृष्ण की प्रसन्नता के लिए अगर हम सदा के लिए भी हमें नरक का वास मिले, हम सदा के लिए कृष्ण के लिए नरक में रह लेंगे। तो ऐसा प्रेम है गोपियों का। नहीं तो सोचिए किसी प्रियतम, और ऐसे भी कृष्ण जैसे प्रियतम जो स्वयं भगवान है, जो इतने आकर्षणीय है, और भगवान से प्रेम कितना तीव्र होगा। अभी हम भगवान भगवान सुनते हैं, लेकिन भगवान के साथ जब प्रेम का आदान प्रदान होता है तो उससे मधुर, उससे तीव्र और कुछ भी नहीं होता है। तो जो गोपिकाएं हैं उनको कितना दुख हुआ होगा, कृष्ण मथुरा चले गए और आएंगे कब आएंगे कुछ पता नहीं, क्योंकि कृष्ण बोल गए थे कि मैं आऊँगा, इसलिए वो अपने प्राणों को धारण करके रखी हुई थी बड़ी मुश्किल से, नहीं तो प्राण धारण करना इतना विरह में बहुत मुश्किल था। तो किसके लिए? कृष्ण की खुशी के लिए कि कृष्ण वापस आएंगे और हम सब मर जाएगी, तो कृष्ण दुख को सहन नहीं कर पाएंगे और इतना दुख हम कृष्ण को नहीं दे सकते हैं। तो कृष्ण को ये अधिकार देना कि वो हमें कष्ट भी पहुंचा सकते हैं, सुख भी दे सकते हैं। हालांकि शास्त्रों के अनुसार गोपियों का विरह का जो भावना है वो मिलन की भावना से भी अधिक आनंदमयी है, लेकिन फिर भी गोपिकाएं सारे कष्ट कृष्ण के लिए सहन करने के लिए तैयार थी। उनको कोई भी सामाजिक डर नहीं था कि समाज क्या कहेंगे क्या नहीं कहेंगे। तो इस तरह से हम देखते हैं जब हम भक्ति करते हैं तो समाज के बहुत सारे लोग कुछ भी आपको बोलेंगे, क्या क्या आप इतने कम उम्र में ऐसा करने लग गए, आपका तपस्या जीवन बना लिया, आप क्या एंजॉय करोगे। जैसे मांस नहीं खाना बहुत बड़ा मतलब एंजॉयमेंट नहीं, वो बहुत बड़ा एंजॉयमेंट है और उसको छोड़ना जैसे बहुत बुरी बात हो गई या जीवन ही ऐसा हो गया, ऐसे सोचते कई लोग, नशा नहीं करने, क्या जीवन है, नशा नहीं करते। तो हो सकता है समाज के लोग आपको ताने मारे या आपके घर के लोग भी ताने मारे, हो सकता है ऐसा। लेकिन फिर भी गोपिकाओं की तरह जो है हमें आ, हमेशा भक्ति में लगे रहना है और इन तानों को भी सहना पड़ेगा। ये भौतिक संसार ऐसे भी आप कुछ भी करिए, अच्छा कीजिए बुरा कीजिए, आपको तो सुनना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं हो सकता है कि आप बहुत अच्छा अच्छा कर रहे हो तो आपको क्रिटिसाइज नहीं करेगा कोई, बुरा करेंगे तो तो करेंगे ही, लेकिन अच्छा करने पर भी इस दुनिया में क्रिटिसिज्म तो होता है। तो इसलिए ऐसे लोगों के साथ घिरे रहना चाहिए जो कि भगवत भक्त है और जो क्रिटिसिज्म से मुक्त है, निंदातिशून्य जो लोग हैं और भगवान की भक्ति की, भगवान के बारे में, भगवान की लीला, भगवान के गुणों की चर्चा करते हैं। ऐसे लोगों के साथ हम रहेंगे तो बहुत पॉजिटिव होगा लाइफ और कृष्णमयी हो जाएगा। एक एक स्टोरी है बहुत सुंदर कि एक बार क्या हुआ, एक गधा लेके बाप बेटा जा रहे थे कहीं, तो लोगों ने बात किया, अरे देखो गधा तो गधा है ही, ये बाप बाप बेटा भी गधा है, गधा लेके जा रहे हो तो उनके ऊपर बैठ जाओ ना, तो क्यों पैदल जाना इतना दूर। तो फिर दोनों बाप बेटा ऊपर बैठ गए। तो ऊपर बैठ गए तो दूसरे गांव में कुछ लोगों ने उनका बहुत मजाक उड़ाया, अरे देखो ये लोग कितने गधे हैं कि गधा को बेचारा इतना तकलीफ से दोनों को उठा के ले जा रहे हैं, एक जन बैठते तो इतना वजन नहीं होता, ऐसे बोला। तो क्या हुआ, तो उन लोगों ने दोनों उतर के बेटा को, पापा पापा ने बोला कि बेटा तू बैठ जाओ, तो बेटा बैठ गया। तो कुछ देर गए तो गांव के लोग बोल रहे हैं, अरे देखो ये बेटा कैसा कैसा बेटा है, बूढ़े बाप को पैदल चला रहा है और खुद गधे पर बैठा हुआ है। तो फिर बेटा उतरा, बोला कि पापा आप बैठ जाओ। फिर दूसरे गांव में लोग बोलते हैं देखो कैसा बाप है, अपने बेटे को पैदल चला रहे हैं और खुद अकेले घोड़े पे बैठे हैं, दोनों बैठ जाओ। आप समझ रहे हैं ना, मतलब आप कुछ भी करें कैसे भी करें, लोग तो बातें बनाएंगे ही बनाएंगे। तो इसलिए लोगों के सबसे बड़ा जो है रोग बोला जाता है, क्या कहेंगे लोग, सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। तो ये रोग अगर हमें छोड़ना है तो हमें शास्त्र चक्षु से हर चीज़ को देखना होगा और कॉन्फिडेंट रहना होगा। नेक्स्ट गुण है कृष्ण का पवित्र। परम पवित्रता दो प्रकार की होती है। प्रथम प्रकार की पवित्रता होने पर मनुष्य किसी पापी का उद्धार कर सकता है। दूसरी प्रकार की पवित्रता होने पर वह कोई ऐसा काम नहीं करता जो अपवित्र हो। जिस व्यक्ति में इन दोनों गुणों में से कोई एक गुण होता है वो परम पवित्र कहलाता है। तो कृष्ण दोनों हैं, कोई अपवित्र कार्य कभी नहीं करते कृष्ण, और दूसरों के पापों को भी नष्ट कर सकते हैं। वे समस्त पापी बद्धात्माओं का उद्धार कर सकते हैं और कोई दूषित कार्य नहीं करते हैं। तो हम देखते हैं कि जब हम कृष्ण का नाम लेते हैं तो कोई भी व्यक्ति, भले ही वो कितना ही पापी हो, तो नाम ले सकते हैं। कई बार ये प्रश्न आता है कि अच्छा वो नॉन वेज खा रहे हैं या उन्होंने ये पाप किया है, वो पाप किया है, क्या वो हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे महामंत्र का जप कर सकते हैं? बिल्कुल, कोई भी भगवान का नाम जप कर सकते हैं। जैसे आप माता पिता के नाम जप करते हो ना, भगवान जो है माता धाता पितामह है। और इस नाम जप में कोई नियम भी नहीं है कि आपको नहा के ही करना होगा या स्पेशल इस टाइम पर ही करना होगा। दिन भर आप हरि नाम जप कर सकते हैं। तो बा, बात यह है कि भगवान जो है परम पवित्रम है और भगवान का नाम जप करने वाला भी परम पवित्रम हो जाता है। भगवान के बारे में सोचने वाला, उसका सोच परम पवित्र हो जाता है। और जो है उसका शुद्धिकरण कैसे होगा? हम जैसे कितनी सारे नेगेटिव थॉट्स मन में आता रहता है। एक तो ऑलरेडी हम कलयुग के प्राणी हैं, ऑलरेडी एक नेगेटिव माइंड है, वो हमें कष्ट देते हैं। कोई बाहर वाला कष्ट दे ना दे, नेगेटिव माइंड हमें कष्ट देते हैं। कई सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो भगवत भक्त है, मान लीजिए उनको कोई ऐसी बीमारी आ भी गई तो भी उनका माइंड इतना कृष्ण में स्थित है तो कष्ट उनको भी हो रहा है, फिर भी माइंड से बहुत हैप्पी है। लेकिन ऐसा आसान नहीं है जब तक हम भक्ति में बहुत प्रगति ना करें। तो ये नेगेटिव माइंड को अगर हमें पॉजिटिव बनाना है तो सबसे बेस्ट और सबसे जो है प्रूव्ड है ना, शास्त्रों के हिसाब से तरीका है कि मन को हर समय कृष्ण में स्थित रखा जाए। ये सबसे अच्छा तरीका है। तो हर हर इंद्रियों को जब हम कृष्ण की सेवा में लगा देते हैं, आँख को कृष्ण के दर्शन में, नाक को कृष्ण के पाँव में चढ़ाया हुआ फूलों को चढ़ाने में, सूंघने में, और जीवा को कृष्ण प्रसाद खाने में, जीवा को कृष्ण के बारे में बोलने में, सर को कृष्ण के सामने बाउ डाउन करने में, झुकाने में, प्रणाम करने में, तो इस तरह से हर चीज़ को कृष्ण की सेवा में लगा दे तो पवित्र हो जाता है। इस पवित्र के संदर्भ में विदुर ने अपने भाई, बड़ा भाई जो है धृतराष्ट्र है विदुर का, पारिवारिक संबंध से विरक्त कराने का प्रयास में कहा था, हे बंधु, आप सर्वप्रथम अपने मन को उन कृष्ण के चरण चरणारविंद में स्थिर करें जिनकी पूजा बड़े बड़े ऋषियों मुनियों द्वारा सुंदर विद्वतापूर्ण छंदों में की जाती है। कृष्ण समस्त उद्धारकों में सर्वोपरि है। निस्संदेह शिव तथा ब्रह्मा जैसे बड़े बड़े देवता है, किंतु उद्धारक के रूप में उनका पद कृष्ण की कृपा पर निर्भर करता है। तो धृतराष्ट्र को बोलते हैं कि क्यों ना आप भगवान कृष्ण के चरणारविंद में जो है अपने मन को लगाए। धृतराष्ट्र जो है आंखों से अंधे होते तो सिर्फ कोई बात नहीं था, लेकिन वो हृदय से भी अंधे थे, मोह में अंधे थे दुर्योधन के। तो वो कृष्ण होते भी थे, उनको थोड़ा थोड़ा पता भी होता था कि सब लोग मानते हैं कृष्ण को इतना, भगवान कृष्ण है, लेकिन फिर भी वो बोलते थे कि मेरे हृदय वही चेंज कर दे, खुद कोई प्रयास नहीं करेंगे, मोह के आवरण में हमेशा धके रहे। तो विदुर जो है महान भक्त है और यमराज का अवतार है।
तो उन्होंने अपने भाई के कल्याण के लिए बोला कि कृष्ण के चरण कमलों में आप अपने मन को लगाइए, क्योंकि बड़े बड़े देवता जैसे भगवान शिव या ब्रह्मा जी भी जो है कृष्ण की कृपा पर ही निर्भर है। कृष्ण ही उनके स्वामी हैं और कृष्ण की वो भी पूजा करते हैं। तो क्यों ना आप भी अपने मन को कृष्ण के चरणों में लगाएं। अतएव विदुर ने अपने ज्येष्ठ भ्राता धृतराष्ट्र को एकमात्र कृष्ण के चित्त चित्त स्थिर करने और उनकी पूजा करने की सलाह दी, क्योंकि जब हमें वर भी देते हैं देवतागण तो भी कृष्ण की अनुमति से देते हैं, कृष्ण से शक्ति प्राप्त करके देते हैं। तो इसलिए बोला कि कृष्ण पर ही आप अपना मन जो है केंद्रित करें। यदि कोई कृष्ण के नाम का ही कीर्तन करे तो यह पवित्र नाम उसके हृदय में प्रखर सूर्य की भांति उदित होगा और सारे अज्ञान रूपी अंधकार को भगा देगा। जो भी भगवान के नाम के आश्रय ग्रहण करते हैं निश्चित रूप से उनका हृदय परिवर्तन हो जाएगा और वो बहुत जो है बहुत शक्तिशाली हो जाता है, क्योंकि उनका हृदय जो है पूरी तरह शुद्ध हो जाता है। और अंधकार जो होता है, अज्ञान रूपी अंधकार के कारण हम कष्ट पाते रहते हैं ना इस भौतिक संसार में, वो नष्ट हो जाता है। इसलिए विदुर ने धृतराष्ट्र को सलाह दी कि वे सदैव कृष्ण के चिंतन करें, जिससे पाप कर्मों की कलमश राशि तुरंत धुल जाए। तो कितना भी पाप करे कोई, तो उनको भगवान के शरणागत होने से मुक्ति मिलती है। तो भगवत गीता में भी अर्जुन ने कृष्ण को परम ब्रह्मम परम धामम पवित्रम कहा है। कृष्ण के चरम पवित्रता प्रदर्शित करने वाले अन्य बहुत सारे दृष्टांत हमें शास्त्रों में मिलता है। नेक्स्ट उनका गुण है आत्मा संयमी वशी। जिस व्यक्ति ने अपनी इंद्रियों को पूरी तरह से वश में कर लिया है वो वशी अथवा जितेंद्रिय या आत्मसंयमी कहलाता है। इतना आसान नहीं है, लेकिन भगवान हमेशा समस्त इंद्रियों को, इसलिए आ, उनका नाम भी है ऋषिकेश, समस्त इंद्रियों के स्वामी हैं। और भगवान जो है सबके स्वामी हैं, लेकिन भगवान जो है आत्मसंयमी, परम आत्मसंयमी है। इस संदर्भ में श्रीमद् भागवतम में कहा गया है, कृष्ण की सोलह हजार पत्नियां इतनी सुंदर थी कि उसकी मुस्कान तथा लज्जा से शिवजी जैसे महान देवताओं के भी मन मोहित हो जाते थे। इतनी सुंदर लक्ष्मियां बहुत सुंदर होती है, कृष्ण की सारी पत्नियां लक्ष्मियां हैं। तो इतनी सुंदरता से मतलब शिवजी जैसे महान वैरागी व्यक्ति भी मोहित हो सकते हैं, है ना, उनकी मुस्कान, उनकी लज्जा। किंतु वे पत्नियां अपने आकर्षक स्त्री आचरण से कृष्ण के मन को तनिक भी विचलित नहीं कर सकी। जो बोलते हैं ना, स्त्रियों का एक आकर्षण होता है, स्त्री आचरण का आकर्षण, उससे वो तनिक भी विचलित नहीं कर सके। जैसे जब शांतनु राजा गंगा माता से जब विवाह करते, गंगा देवी, गंगा नदी जो मूर्तिमान रूप है, उनसे विवाह करते हैं, जिससे भीष्म पितामह का जन्म होता है। तो वो कुछ भी नहीं बोल पाई क्योंकि गंगा जी ने कहा था कि कभी भी आप जो है मुझसे मत पूछिएगा कि मैं जो भी कर रहा हूँ, अगर आपने मुझे रोका तो मैं उसी समय आपको छोड़ के चले जाऊँगी। तो गंगा जी बहुत सुंदर थी और उनका जो स्त्री आचरण का जो एक आकर्षण होता है वो इतना तीव्र था कि कैसे दिन कैसे रात पार हो जाता था शांतनु को पता ही नहीं चलता था। उनका मन हर समय उन स्त्री आचरण में आकर्षित रहता था। इसीलिए इसीलिए जो है वो जब सात पुत्र को पानी में बहा दिया, जबकि सात वसु थे और उनको सांप से मुक्त कर रही थी गंगा देवी, तो कुछ भी नहीं बोल पाए, लेकिन आठवां में उन्होंने रोक लिया। तो इस तरह से जो है बहुत आकर्षण होता है स्त्री स्वभाव में। तो कृष्ण की हजारों पत्नियां, लेकिन कृष्ण को इन स्त्री आचरण से आकर्षित नहीं कर पाए। वो आकर्षित तब होते थे जब उनके अंदर भक्ति भावना को देखते हैं तो आकर्षित होते हैं। कृष्ण के हजारों पत्नियों में से हर एक यह सोचती थी कि कृष्ण उनके स्त्री सौंदर्य पर मोहित है, लेकिन ऐसी बात नहीं थी। हमें भागवतम से पता चलता है। अतएव कृष्ण समस्त इंद्रियों के नियामक है और भगवत गीता में उन्हें इंद्रियों के स्वामी हृषिकेश कहा गया है या स्वीकार किया गया है। नेक्स्ट गुण है कृष्ण का स्थिर। जो व्यक्ति अपनी इच्छित लक्ष्य को पूर्ति होने तक निरंतर कार्य करता रहता है वो स्थिर कहलाता है। तो एक भक्त को कृष्ण प्रेम प्राप्त करने के लिए स्थिर होना पड़ेगा। अहेतुकी अप्रतिहता तीव्रेण भक्ति योगेन, तीव्र तीव्रता होना चाहिए भक्ति में। अहेतुकी बिना कोई कारण के, जैसे गोपिकाएं कृष्ण से निस्वार्थ भाव से प्रेम करती है वैसा। और अप्रतिहता कोई विचलित नहीं होना चाहिए सुख और दुख में, भक्ति में लगे रहना चाहिए। अगर आप सोलह माला करते हैं तो रोज सोलह माला करना है, सुख है दुख है चाहे कुछ भी हो। बीमार है तो सो सो के भी कर सकते हैं, है ना। या कई माता या प्रभु जी जो है वो लोग बोलते हैं कि ऑपरेशन हुआ तो तो क्या करते हैं वो लोग, सो सो के करते हैं, तब सोलह नहीं ज़्यादा करते हैं, भगवान की कृपा की याचना करते हैं। तो ये स्थिरता कहलाता है कि लक्ष्य प्राप्त होने तक जो है उसमें लगे रहना। एक बार कृष्ण तथा राजा जाम्बवान में युद्ध हुआ था, क्योंकि कृष्ण उसे स्यमंतक मणि लेना चाहते थे। जाम्बवान जो है वो राम जी को बहुत मदद किया था और राम जी के वो परम भक्त थे। तो राजा ने जंगल में छिपने की कोशिश की, किंतु कृष्ण हतोत्साहित नहीं हुए। उन्होंने बड़ी स्थिरता से राजा को ढूंढ निकाला और अंत में मणि प्राप्त किया। तो जाम्बवान बहुत शक्तिशाली थे और लेकिन कृष्ण की शक्ति को देखकर उनको लगा कि मुझे तो श्री राम के अलावा और कोई हरा ही नहीं सकते, ये कौन है। तो बाद में वो शरणागत भी होते हैं और कृष्ण ने स्थिरता से उनसे युद्ध किया। और जब वो भक्त से युद्ध भी कर रहे थे तो वीर रस का आस्वादन कर रहे थे, अपना स्वरूप वो नहीं बता रहे थे, नहीं तो वो युद्ध ही नहीं करते ना कि वो राम भगवान स्वयं मेरे सामने आए करके। तो वो राजा जो है छुपने की कोशिश कर रहे थे जंगल में, लेकिन भगवान ने जो है लक्ष्य था क्या, स्यमंतक मणि, तब तक जो है उनको ढूंढ निकाला और स्यमंतक मणि प्राप्त किया। फिर जाम्बवान राजा ने अपनी पत्नी, अपनी पुत्री जो है कृष्ण के पत्नी के रूप में दिया जाम्बवंती को। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।